Guys, I hope आप लोग घर पे होंगे और सेफ होंगे। आपने देखा होगा कि कुछ दिनों से मेरे जो चैनल पे वीडियोस आ रहे हैं वो कोरोना वायरस रिलेटेड आ रहे हैं, क्योंकि मैं चाहता था कि इसके बारे में एक सच कन्वे हो, एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन कन्वे हो, क्योंकि मैंने देखा कि बहुत सारे मीडियम ऐसे हैं जिनसे वो सच कन्वे नहीं हो पा रहा था। तो हर एक वीडियो के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च ज़रूरी होती है ताकि सच का पता चले और एक्यूरेट चीज़ें कन्वे हो पाए। तो बहुत सारे वीडियोस, तीन चार वीडियोस मैंने उसके ऊपर बनाए, तो हर day I was doing research on that topic. तो करते करते माइंड बहुत ज़्यादा पॉपुलेट हो गया। और रिसेंटली मैंने एक वीडियो देखा यूट्यूब के ऊपर, जो कि सीकन एक चैनल है जहां पर आप वो देख सकते हैं वीडियो। ये एक बुक के ऊपर है जिसमें बताया कि इस तरह के क्राइसिस पहले भी हो चुके हैं। उसमें से एक लर्निंग मुझे ये मिली कि ये जो क्राइसिस अभी चल रहे हैं इसके लिए हमें अवेयर होना बिल्कुल ज़रूरी है, अलर्ट होना बिल्कुल ज़रूरी है, और but at the same time काम रहना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि क्या होता है कि जितना ज़्यादा हम लोग ये चीज़ें अपने माइंड में डालते जाएंगे, कोरोना कोरोना वायरसेस वायरसेस, तो उससे क्या होता है कि माइंड स्ट्रेस्ड आउट बहुत ज़्यादा होता है, और ज़्यादा स्ट्रेस लेने से क्या होता है, आपकी इम्यूनिटी डिक्रीज होती है, और उससे क्या होता है, आपको पता है कोरोना वायरस जो टाइप है ये इम्यूनिटी के ऊपर बेस्ड है कि अगर आपकी इम्यूनिटी कम है तो वो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इसलिए कोशिश करिए कि अपना माइंड थोड़ा सा डाइवर्ट भी करिए, अपडेटेड रहिए बिल्कुल ज़रूरी है, बट साथ में डाइवर्टेड रखिए अपने माइंड को। तो दोस्तों ये वीडियो जो मैंने बनाया है इसके अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि एक्सेल के अंदर आप अपने घर के रोज़मर्रा के खर्चे कैसे मेंटेन कर सकते हैं, कैसे अपने फाइनेंसेस को प्लान कर सकते हैं एक्सेल के अंदर। बहुत ही सिंपल, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने इसमें समझाया आपको। और इसके अंदर बेस्ट पार्ट क्या है कि आपको पूरी फाइल को क्रिएट नहीं करना है, इसके अंदर हम एक्सेल का एक टेम्पलेट यूज करने वाले हैं। तभी मैंने इसका टाइटल रखा है कि 15 मिनट में आप ये समझ सकते हैं। और ये मैं आपको डिटेल में करके बताने वाला हूँ, एक एक चीज़ मैं बारीकी से समझाऊंगा कि आपको ये टेम्पलेट कैसे मिलेगा, कैसे कैसे इसमें वैल्यूज़ को पुट करना है, और अल्टीमेटली आपको पता चलेगा कि कितना आपने प्रोजेक्ट किया था एक्सपेंसेस होने चाहिए और कितने हुए हैं, और अब आपके पास कितना पैसा बचा है। तो बहुत यूजफुल है, आप इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए, आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और अगर आपको ये एक्सेल का टेम्पलेट नहीं भी मिलता, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए और साथ साथ इसको समझकर यूज़ करते रहिए। और इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगा। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मैं हूं Lokesh Lalwani, Microsoft certified corporate trainer, और आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में Learn Withlokeshlalwani.
ओके फ्रेंड्स, सो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक्सेल ओपन करने के लिए सर्च बॉक्स में जाता हूँ, मैं टाइप करता हूँ एक्सेल और आप देखते हैं एक्सेल आ जाता है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये जो इंस्टेंस है वो एक्सेल का ओपन हो रहा है और सबसे पहले इस तरह से एक लुक आता है। मैं आपको ले चलता हूँ सबसे पहले एक ऑप्शन की तरफ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये कौन सा एक्सेल मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप देखें तो मैं जाता हूँ अकाउंट की तरफ, आपका व्यू हो सकता है थोड़ा डिफरेंट हो depending on the version of Excel that you are using. तो मैं अकाउंट में जाके आपको दिखा देता हूँ कि मैं एक्सेल 2019 यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप पहले का भी वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं फ़िलहाल जाता हूँ न्यू के अंदर क्योंकि मुझे एक नई फाइल ओपन करनी है। तो मैं जाता हूँ न्यू में और न्यू में आप देखते हैं कि आप जनरली हम लोग क्या करते हैं, ब्लैंक एक्सेल को ओपन कर लेते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ये नहीं करूँगा क्योंकि हम लोग उसको स्क्रैच से नहीं, हमें ब्लैंक नहीं चाहिए, बट हम लोग क्या करेंगे, एक्सेल का एक प्री डिफाइंड टेम्पलेट यूज़ करने वाले हैं। तो यही इसकी इंटरेस्टिंग बात है कि हम क्विकली कैसे बजट को मेंटेन कर सकते हैं। तो आप देखते हैं कुछ ऑलरेडी मेरे पास सजेशन दिख रहे हैं क्योंकि रिसेंटली मैं चेक कर रहा था कि कौन से बढ़िया बजट या कौन से बढ़िया टेम्पलेट्स हैं जो कि मैं आपको दिखा सकता हूँ, जो कि आप डायरेक्टली यूज़ कर पाएँ। तो मैंने कुछ ट्राई किए थे, लेकिन पर्सनली स्पीकिंग मुझे ये थोड़ा बेटर लगा फ़िलहाल, जो कि मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। काफ़ी कॉमन चीज़ है पर्सनल monthly budget. तो आप देखते हैं ये नीचे कुछ टेम्पलेट्स दिख रहे हैं। अब हम क्या कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैं सिंपली जाता हूँ यहाँ पर, आप देखते हैं कैटेगराइज्ड है ये, और मैं जाता हूँ बजट्स के अंदर। तो यहाँ पर मेरा जो अभी काम का है इस वीडियो से रिलेटेड वो है पर्सनल monthly budget. मुझे इन सब में से मुझे ये वाला बेटर लगा तो इसलिए मैंने यूज़ किया। मैं फ़िलहाल जाता हूँ बैक और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको अपनी पसंद का कोई टेम्पलेट नहीं दिखता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये सारे टेम्पलेट्स जो हैं वो ऑनलाइन टेम्पलेट्स हैं। यहाँ पर मैं सर्च कर सकता हूँ वो टेम्पलेट और आप देख सकते हैं कि मैं अभी कनेक्टेड हूँ इंटरनेट से, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए आप कनेक्टेड रहिए और बजट पे जाकर या आप यहाँ पे ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ, वेबसाइट मैंने अभी ओपन भी करी हुई है। ये माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट है जहाँ पर आप देखते हैं कि कई सारे टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो एक्सेल के ही हों, पावर पॉइंट के भी अवेलेबल होते हैं, यहाँ पे वर्ड के भी अवेलेबल होते हैं, ये सारे अवेलेबल हैं। तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी सर्च किया हुआ है पर्सनल monthly budget, जो कि यहाँ पर विजिबल है। तो फिलहाल मैं जाता हूँ एक्सेल के अंदर और यहाँ पर जैसे कि मैं गया था बजट्स में, और बजट के अंदर जो पहला टेम्पलेट है पर्सनल monthly budget, मैं इसको यूज़ करके आपको दिखाता हूँ। तो मैंने इस पर क्लिक किया और वो बोलेगा मुझे क्रिएट करने के लिए, तो मैं क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और ये ओपन हो गया। जो सबसे पहले शीट आप देख रहे हैं ये सिर्फ इंस्ट्रक्शंस की शीट है, आप पढ़ सकते हैं इसको बाद में, बहुत बेसिक इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखी हुई है। फिलहाल मैं जाता हूँ जो मेन शीट है वो है पर्सनल monthly budget के नाम से। आप देखते हैं ये वो शीट है, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। तो ये वो शीट है। अब मैं इसको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ और मैं बताना चाहता हूँ कि आप इसको प्रैक्टिकली कैसे यूज़ कर पाएंगे।
तो दोस्तों इस तरह से ये सब कुछ इसमें गिवन है, हम लोग समझते हैं इसका में क्या है चीज़ें और कैसे यूज़ करना है। देखिए इस पूरी शीट में दो चीज़ें हमें पुट करनी है। पहला है प्रोजेक्टेड वैल्यूज़ और दूसरी है एक्चुअल वैल्यूज़। तो प्रोजेक्टेड मतलब जो कि आप मानते हैं कि ऐसा होगा। जैसे पहली बात है प्रोजेक्टेड मंथली इनकम, तो प्रोजेक्टेड इनकम क्या होने वाली है, और फिर आप नीचे देखेंगे तो प्रोजेक्टेड कॉस्ट की बात हो रही है। तो आपको प्रोजेक्टेड भी बतानी है कि क्या एक्सपेक्टेड है, क्या होने वाली है, और दूसरा है एक्चुअल। एक्चुअल वैल्यूज़ भी हम लोग डालेंगे जो हो चुकी है। तो अगर आप देखें तो इसमें बहुत डिटेल में है, ये मोटा मोटा वैल्यूज़ हैं वो जो हम यहाँ पे पुट करने वाले हैं इनकम की, और बाद में आप देखेंगे एक्सपेंसेस हैं बहुत डिटेल में, बहुत अच्छे। जैसे आप देखते हैं हाउसिंग से रिलेटेड, जैसे केबल, गैस, इलेक्ट्रिसिटी, ये जो खर्चे होते हैं वो सब एंटरटेनमेंट रिलेटेड हो गए। फिर आप कुछ लोन पे कर रहे हैं तो वो आप पुट कर सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन में फ्यूल पुट कर रहे हैं या मेट्रो से जा रहे हैं, किसी चीज़ से जा रहे हैं तो वो पुट कर सकते हैं। फिर क्या वैल्यूज़ आप इंश्योरेंस में एक्सपेंस देते हैं वो पुट कर सकते हैं। टैक्सेस, फूड आइटम कितना आपने खर्चा किया, कुछ आपकी सेविंग आप कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट है वो आप देख सकते हैं। पेट रिलेटेड खर्चा भी है, फिर कुछ गिफ्ट आपने दिया वो भी आप देख सकते हैं। पर्स पर्सनल केयर और लीगल रिलेटेड कॉस्ट है। यहाँ पे टोटल कॉस्ट आपकी निकल के आ जाती है। तो हम इसको यूज़ करने वाले हैं डिटेल में, डोंट वरी। और जो कि आप फिगर्स देख रहे हैं सारी डॉलर में है, तो वीडियो के एंड में मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको एक बार में हम लोग रुपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फॉर द टाइमिंग सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोजेक्टेड वैल्यूज़ की। तो अभी अगर मैं आपको ईजी बनाने के लिए मैं जितनी भी एक्चुअल वैल्यूज़ हैं मैं वो हटा देता हूँ, सिर्फ इतनी है, सो इसमें टाइम नहीं लगेगा। तो अभी फोकस करते हैं हम लोग हमारे जो प्रोजेक्टेड वैल्यूज़ हैं उसके ऊपर। तो सपोज़ इनकम मेरी कितनी है, तो सपोज़ मान के चलते हैं मेरी जो सैलरी है वो पचास हज़ार है। अभी डॉलर को आप इग्नोर करिए, डॉलर आ रहा है कोई बात नहीं, हम इसको रुपी के हिसाब से समझ रहे हैं। फिर आता है आपका एक्स्ट्रा इनकम, मैं मानता हूँ पाँच हज़ार रुपये की मेरी एक्स्ट्रा इनकम आती है जो मैं ऑनलाइन क्लासेस दे देता हूँ सपोज़ करिए, या मेरा कोई एक प्रॉपर्टी है जहाँ से रेंट आ जाता है, एक्स वाई जी जो भी आपकी इनकम होगी वो आपने यहाँ पे प्रोजेक्टेड लिख दी कि आपको इतनी इनकम होने वाली है। अब बात आती है प्रोजेक्टेड कॉस्ट की। तो सबसे पहले मैं हाउसिंग रिलेटेड बात करता हूँ, जो हमारे घर में जो खर्चे हो रहे हैं। क्या मैं रेंट पे करता हूँ या कोई मॉर्टगेज है उस चीज़ का तो मैं लिख सकता हूँ। मान लीजिए मैं अपने घर का रेंट पे करता हूँ करीबन दस हज़ार रुपये। फिर सिमिलरली फ़ोन पे, फ़ोन का जो है मैं कितना एक्सपेंस आता है मेरा दो सौ रुपये आता है। मैं कुछ रैंडम वैल्यूज़ यहाँ पे भर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी पाँच सौ रुपये हो गया, गैस आता है मान लीजिए दो सौ रुपये का, वाटर सप्लाई वन फिफ्टी के आसपास आ जाती है, केबल है मेरा पाँच सौ रुपये, केबल what waste removal हो गया, रिपेयर कुछ हुई दो सौ रुपये की। ये मेजर कॉलम है इसलिए मैं आपको भर के दिखा रहा हूँ। सप्लाईज में वन फिफ्टी आप लगा लो और अदर में मैं ज़ीरो कर देता हूँ। तो आप देखेंगे प्रोजेक्टेड खर्चा जो एक्चुअल में आ रहा है वो ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये आ रहा है।
उसके बाद एंटरटेनमेंट रिलेटेड मैं अभी कुछ नहीं फिल कर रहा, वो आप भर सकते हैं, लग्जरी आइटम है। फिर बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की। तो यहाँ पर मान लीजिए मैं फ्यूल पुट कर देता हूँ, या आप कोई भी एक्सपेंस पुट कर सकते हैं। फ्यूल मैं पुट करता हूँ, मान लीजिए मेरा महीने का तीन हज़ार रुपये पेट्रोल का खर्चा हो जाता है, और मान लीजिए कि मेंटेनेंस जो है वो मेरे व्हीकल की हो जाती है करीबन करीबन पाँच सौ रुपये की, तो पैंतीस सौ रुपये इसका खर्चा हो गया। कोई लोन मैंने लिया हुआ है तो वो मैं यहाँ पुट कर सकता हूँ, या क्रेडिट कार्ड। अब जैसे क्रेडिट कार्ड मैं जनरली बहुत यूज़ करता हूँ, तो मान लीजिए मैंने पैंतीस सौ के आसपास का मैं प्रोजेक्टेड है कि मेरा ये खर्चा आने वाला है, तो ये अभी प्रोजेक्टेड है, एक्चुअल नहीं है, हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है, एक्सपेक्टेड है कि इतना आएगा। इंश्योरेंस जो है मेरी हेल्थ इंश्योरेंस मान लीजिए मैं हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से वो लगता है मेरा, और लाइफ इंश्योरेंस भी हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से लगता है, वो मैंने यहाँ पुट कर दिया। अब बात आती है टैक्सेस की। तो मान लीजिए जो यहाँ पर फेडरल है, मैं इसको सिंपली कर देता हूँ, मान लीजिए इनकम टैक्स हमारी अपनी सरल भाषा में, और प्रोजेक्टेड कॉस्ट मैं यहाँ पे कर देता हूँ, जो टैक्सेस होंगे मेरे वो हज़ार रुपये में डाल देता हूँ, मतलब कि बारह हज़ार रुपये पर ईयर के हिसाब से, तो मैंने हज़ार रुपये अभी इस मंथ के डाल दिए। फूड एक्सपेंसेस में जो मैं खाने पीने का सामान लेता हूँ घर के लिए, वो मान लीजिए मेरा जो खर्चा आता है वो दस हज़ार रुपये का है टोटल जितना भी होता है। बाकी मैं इसमें और कुछ नहीं पुट कर रहा। कुछ इन्वेस्टमेंट मैं मान लीजिए मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ हज़ार रुपये की, ये भी मैं पुट कर देता हूँ। और चैरिटी पेट्स मैं फ़िलहाल इसको नहीं डालता। और पर्सनल केयर की मैं बात करूँ तो जो मेडिकल के खर्चे हैं वो मेरे करीबन करीबन आते हैं पाँच सौ रुपये per month on an average मेरा आ जाता है। और रिलेटेड टू हेयर नेल वगैरह फाइव हंड्रेड वो मान लेता हूँ। और प्लस मैं क्लोथिंग एक्स वाई जी अदर में मैं डाल देता हूँ उसको करीबन हज़ार रुपये। लीगल एनीवेज ये सब की रिक्वायरमेंट मैं अभी समझता नहीं हूँ। तो करीबन करीबन आप देखते हैं तो टोटल प्रोजेक्टेड कॉस्ट जो निकल के आ रही है वो अराउंड पैंतीस हज़ार के आसपास आ रही है। मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, पचास रुपये और ऐड कर देता हूँ ताकि ये राउंड ऑफ हो जाए करीबन पैंतीस हज़ार। तो पैंतीस हज़ार के आसपास मेरी प्रोजेक्टेड कॉस्ट है। मैं मानता हूँ कि मुझे पचपन हज़ार रुपये आएंगे और पैंतीस हज़ार रुपये मेरे खर्चा होगा, तो आप देख देख सकते हैं कि बीस हज़ार रुपये का मेरे पास बैलेंस बचता है। लेकिन अब बात करते हैं एक्चुअल की। तो एक्चुअल इनकम मेरे को आई फोर्टी एट थाउजेंड मेरी सैलरी, मे बी कुछ लीव्स वगैरह मैंने ली, ली वहाँ से, और ये मेरे पास पाँच हज़ार रुपये आया। तो पहली बात तो जो मेरी इनकम एक्चुअल हुई है वो फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ हुई है। अब जो मॉर्गेज जो रेंट मैं पे करता हूँ वो तो सेम ही रहेगा, तो मैं इसको क्या करता हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ शॉर्टकट कंट्रोल आर, तो जो लेफ्ट साइड में गिवन है वो यहाँ पे पेस्ट हो गया। सिमिलरली फ़ोन का सिमिलर है, इलेक्ट्रिसिटी का बढ़ता चढ़ता रहता है तो छः सौ रुपये मैं इसका मान लेता हूँ, गैस का टू फिफ्टी मान लेता हूँ, वाटर सप्लाईज का हंड्रेड मान लेता हूँ, केबल का तो सेम ही रहेगा। फिर बात है वेस्ट रिमूवल सेम, मेंटेनेंस के आस मेंटेनेंस में लगाता हूँ वन फिफ्टी, सप्लाईज टू हंड्रेड। तो ये कुछ रैंडम फिगर्स मेरी अभी एक्चुअल आई हैं उस मंथ की, कंप्लीट मंथ की। अब मैं नीचे बढ़ता हूँ और क्या है मेरे पास ट्रांसपोर्टेशन में फ्यूल जो मेरा इस बार लगा है वो थोड़ा ज़्यादा लगा है। मान लीजिए मेरा फ्यूल लगा है थर्टी फाइव हंड्रेड का, और मेंटेनेंस जो आई है वो थोड़ी कम आई है थ्री हंड्रेड की। क्रेडिट कार्ड एक्सपेंसेस में एक्सपेक्टेड थे थर्टी फाइव हंड्रेड, बट एक्चुअल में जो हो गए हैं एक्सपेंसेस वो हुए हैं थ्री थाउजेंड, तो पाँच सौ रुपये कम ही हुए हैं। और टैक्सेस हज़ार रुपये, वो मैं हज़ार रुपये ही लेता हूँ, कंट्रोल आर मैंने यूज़ किया। हेल्थ इंश्योरेंस सेम है, control R, life insurance control R, savings control R, groceries इस बार थोड़ी वेरी कर गई, करीबन ग्यारह हज़ार रुपये की मैंने ग्रोसरी ली है और कोई एक्सपेंसेस उसमें नहीं हुए हैं। आ, बाकी मैं सीधा चलता हूँ हमारे पर्सनल केयर के ऊपर, तो मेडिकल एक्सपेंसेस हुए हैं सिक्स हंड्रेड इस बार, हेयर रिलेटेड हुए हैं फोर हंड्रेड और अदर एक्सपेंसेस जो हुए हैं करीबन ग्यारह सौ हुए। तो अब आप देखते हैं कि करीबन करीबन टोटल प्रोजेक्टेड जो खर्चा एक्सपेक्टेड था वो पैंतीस हज़ार था, लेकिन जो टोटल कॉस्ट आई है वो पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास आई है। मैं इसको भी थोड़ा राउंड ऑफ कर देता हूँ, इलेवन फिफ्टी में कर देता हूँ ताकि छत्तीस हज़ार हो जाए। तो हज़ार रुपये आप देखते हैं कि कहीं ना कहीं जो हमारी कॉस्ट है वो ज़्यादा हुई है। सोचा था पैंतीस हज़ार होगी बट हुई छत्तीस हज़ार है। और दूसरी तरफ आप देखते हैं कि इनकम पचपन एक्सपेक्टेड थी, हुई फोर्टी फिफ्टी थ्री हंड्रेड है। तो आप देखते हैं कि एक्चुअल में जो एक्चुअल मेरे पास हाथ में बचा है वो ये बचा है, ये इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ, ये मेरे पास एक्चुअल में बचा है हाथ में सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़। अब मैंने आपको बोला था कि पूरे फिगर्स को हम कैसे रुपी में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं करना चाहूँगा एक काम छोटा सा। यहाँ पर पहली चीज़ आपने देखा है दो तरह की वैल्यू है, एक तो है जो है नंबर्स और एक है जो कि है फॉर्मूला। ये आप देखेंगे ये सारे फॉर्मूला लगे हुए हैं, ये सारे फॉर्मूला लगे हुए हैं। तो मैं एक एक करके नहीं जाऊंगा, मैं सिंपली यूज़ करता हूँ कंट्रोल जी, मतलब गो टू स्पेशल। अब स्पेशल में गए हम लोग और यहाँ पर मैं सबसे पहले जाऊँगा कॉन्स्टेंट्स में। कांस्टेंट के अंदर टेक्स्ट भी आता है, मैं उसको इग्नोर कर रहा हूँ, लॉजिकल एरर कुछ नहीं, मुझे सिर्फ कांस्टेंट नंबर वाले जो सेल हैं मुझे उन पर जाना है। तो मैंने प्रेस किया ओके, तो आप देखते हैं शीट में जितने भी सेल्स हैं जिसमें कांस्टेंट नंबर्स होंगे आप देखते हैं वो सेलेक्ट हो गए, जितने भी हमने लिखे थे टाइप किए थे वो सेलेक्ट हो गए। अब सिंपली मैं क्या करता हूँ, मैं यूज़ करूँगा शॉर्टकट फॉर्मेट सेल्स में जाने के लिए कंट्रोल वन, और यहाँ पर मैं जाऊँगा करेंसी, और करेंसी के अंदर सिंबल में मैं सर्च करूंगा रुपी सिंबल, जो मेरे पास ऊपर ऊपर आ रहा है रुपी सिंबल, और मैंने प्रेस किया ओके, तो आप देखते हैं सारे रुपी में कन्वर्ट हो गए। लेकिन इनका क्या, इनका ये कि ये फॉर्मूला बेस्ड है, तो मैं दोबारा से यूज़ करूंगा कंट्रोल जी स्पेशल फॉर्मूलाज, और फॉर्मूलाज के अंदर मैं बाकी सबको इग्नोर कर सकता हूँ वैसे तो, हालांकि इसकी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
मैं सिंपली प्रेस करता हूँ ओके, तो आप देखते हैं जितने भी फॉर्मूला कंटेनिंग सेल्स हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुके हैं। अगेन मैं सिंपली क्या प्रेस करूँगा, कंट्रोल वन फॉर्मेट सेल्स में जाने के लिए, उसके बाद करेंसी, सिंबल, रुपी, ओके, और ये भी कन्वर्ट हो गए। तो मैंने आपको अभी भी बताया कि ये जो है हमारा ये वाला पार्ट, जिसमें मैं एक छोटा सा एरो भी डाल देता हूँ आपके लिए ताकि आपको ये क्लियर रहे कि this is actually what we were looking for. ये जो हमारा पार्ट है ये एक्चुअल है कि हमारे पास हाथ में बचे हैं सत्रह हज़ार रुपये। इसमें पर्सनली मेरा एक इनपुट ये रहेगा कि क्योंकि ये मंथली है तो आप क्या कर सकते हैं, जब आपके पास एक्चुअल्स होंगे तो एक्चुअल तो हमने मंथली डाल दिए, लेकिन आपको कहीं ना कहीं लिखने पड़ेंगे जो डेली के एक्सपेंसेस होंगे, तभी आपको याद रहेगा कि एक्चुअल इतना बना है। तो यहाँ पर आप क्या एक शीट अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं जो कि आप करें डेली एक्सपेंसेस। जैसे वहाँ पर आपने क्या लिख दिया, आ, आप फ्यूल आपने लिख दिया तो फ्यूल के एक्सपेंसेस हो गए और फूड के एक्सपेंसेस हो गए, एक्स वाई जी। तो जैसे फ्यूल आपने एक दिन किया पंद्रह सौ रुपये का, फिर कहीं बीच में किया फाइव हंड्रेड का, फिर थाउजेंड का, तो इसको आप सम कर लीजिए और उसके बाद उसको वहाँ से लिंक भी कर सकते हैं जो फ्यूल वाला कॉलम है। जैसे ये है, या तो आप इसको कॉपी पेस्ट कर लीजिए, या अगर मैं बात करूँ इधर फ्यूल की तो ये रहा, तो मैं प्रेस करता हूँ इक्वल टू और डेली एक्सपेंस में जाके मैं इस फ्यूल से लिंक कर देता हूँ, एंटर, तो आप देखते हैं यहाँ पर मेरे पास ये थ्री थाउजेंड आ गया। तो इस तरह से भी आप अपने इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और यही रहा, इस तरह से हम अपना पूरा मंथ का बजट जो है मेंटेन कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत साफ सुथरी शीट बन के आती है।
दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया, आपको क्लैरिटी मिल गई कि जो टेम्पलेट मैंने आपको दिया है डिस्क्रिप्शन लिंक में, उसको यूज़ करके आप अपने एक्सपेंसेस घर के कैसे उसमें मेंटेन कर सकते हैं। आप इसको जितना हो सके उतना शेयर करिए हर एक अपने सर्कल में जिनको इसकी ज़रूरत होगी, क्योंकि बहुत ही कॉमन टॉपिक है। आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और कमेंट में लिखकर बताइए कि ऐसे और कौन से टॉपिक पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको तुरंत सब्सक्राइब करिए। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।